तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 4th semester के sociology यानी कि समाजशास्त्र के mcq टाइप के most important question and answer के बारे में। जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है उनको ये वीडियो कंप्लीट जरूर देखना चाहिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी इस वीडियो से। और आप सभी को मालूम होगा कि कई सारी ऐसी यूनिवर्सिटी है जहां पर mcq टाइप की परीक्षा होने वाली है, यानी कि ऑब्जेक्टिव, तो उन सभी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो चलिए आते हैं मेन क्वेश्चन पे। आई होप आपको सारी जानकारी मिली गई होंगी। ठीक है, और पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि जब सामाजिक संरचना अपने कार्यात्मक संगठन को खो देती है तो वह विघ-, ठीक है, विघटन की ओर मुड़ जाती है। यह परिभाषा कौन से विद्वान ने दी है? तो यहाँ पर विघटन का मतलब होता है अलग-अलग होना या फिर तोड़ना। तो कोई भी चीज़ होती है अगर वो टूट जाती है फिर अलग-अलग हो जाती है तो उसमें बहुत सारी समस्याएं आ जाती हैं। तो इसी तरह जब सामाजिक कोई संरचना है, कोई स्ट्रक्चर बना हुआ है, अपने कार्यात्मक संगठन को खो देता है तो वो विघटन की ओर मुड़ जाती है, मतलब कि अलग-अलग हो जाती है। तो ये परिभाषा दी है, उस प्रमुख विद्वान का नाम है, ठीक है, ए, मोवरर, ठीक है, मोवरर, द नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि सामाजिक विघटन मतलब कि सामाजिक जो अलग-अलग हो जाते हैं, टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं, वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा मनुष्य के बीच स्थापित संबंध टूट जाते हैं या फिर अलग-अलग हो जाते हैं, टूट जाते हैं या नष्ट हो जाते हैं। ये परिभाषा कौन से विद्वान ने दी है? तो ये परिभाषा जो दी है उनका नाम है इलियट एवं मेरिल। ये प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने ये बात कही है। ठीक है, तो विघटन का मतलब आप लोग समझते हैं अलग-अलग होना, तोड़ना या टूट जाना या नष्ट हो जाना। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। लेकिन अगला प्रश्न भैया आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि विचलित व्यवहार की अवधारणा के साथ किसका नाम जुड़ा हुआ है? विचलित व्यवहार, तो विचलित व्यवहार का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ हो जिसकी मान लीजिए सामाजिक जो मानदंड होते हैं, समाज के भी कुछ मानदंड होते हैं, उनके विरुद्ध और कुछ समाज की जो अपेक्षाएं होती हैं, उनके जो मापदंड होते हैं या फिर ठीक है कुछ नियम कानून होते हैं, अपेक्षाएं होती हैं, उनके विरुद्ध जब कोई कार्य होता है तो उसको हम विचलित व्यवहार कहेंगे। विचलित व्यवहार की अवधारणा के साथ किसका नाम जुड़ा है, कौन से विद्वान का? तो जुड़ा है, इनका नाम है आर के मर्टन। ठीक है, यानी कि कोई चीज़ है उसकी अपेक्षाएं या फिर जो उम्मीदें हैं या फिर जिसके कुछ नियम कानून है उसके अलग होकर उसके विरुद्ध अगर कोई कार्य हो रहा है तो वहाँ पर विचलित व्यवहार होता है। अगला प्रश्न है कि केरिस ने सामाजिक विघटन के कितने लक्षणों का उल्लेख किया है? तो केरिस एक प्रमुख विद्वान है, इन्होंने समाज में विघटन के जो लक्षण का उल्लेख किया उनकी संख्या 8 है। सही उत्तर सा नंबर होगा। अगला प्रश्न है कि अपराध को सामाजिक मानदंडों का उल्लंघन किसने माना है? तो कुछ मानदंड होते हैं, कुछ लोगों की अपेक्षाएँ होती हैं, कुछ सिस्टम होता है, कुछ कानून, नियम कानून होते हैं, ठीक है। तो मानदंड का मतलब यही होता है कि अपराध और सामाजिक मानदंडों का उल्लंघन किसने माना है, कौन से विद्वान ने? तो उनका नाम है, याद रखेंगे। आ, सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, मो, ठीक है, मो वरर। अगला प्रश्न है कि किसने कहा है कि अपराधी जन्मजात होते हैं? ये बहुत ही पुराना डायलॉग है या फिर पुराना पंक्ति है, आप लोग जानते भी होंगे। इसने कहा कि अपराधी जन्मजात होते हैं, ये कहा है, ठीक है, लोम्ब्रोसो ने। द नंबर सही उत्तर होता होगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि अपराध कोई कार्य या दोष है जो कि देश में उस समय प्रचलित कानून के अंतर्गत दंडनीय है, ये कथन कौन से विद्वान ने दिया है? तो ये कथन डॉक्टर सेंथना के द्वारा कहा गया है, याद रखेंगे, पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है। नेक्स्ट प्रश्न है कि किसने अपराध के लिए भौगोलिक कारकों को उत्तरदायी माना है? तो उस विद्वान का नाम है, ध्यान रखेंगे, मांटेस्क्यू, लैक्सन, कवेरलेट। ये सभी विद्वानों ने इस बात से सहमत जताई है या फिर उत्तरदायी माना है, तो इसलिए सही उत्तर उपरोक्त में से सभी हो जाएगा दा। अगला प्रश्न है कि द स्पिरिट ऑफ लॉ पुस्तक के लेखक कौन है? तो द स्पिरिट ऑफ लॉ पुस्तक के जो लेखक हैं उनका नाम है मॉन्टेक्यू, ठीक है, मॉन्टेस्क्यू, मॉन्टेस्क्यू थोड़ा इतने हार्ड नाम है ना कि प्रोनाउंसिएशन यानी उच्चारण करने में प्रॉब्लम आ जाती है। अगला प्रश्न है कि सदरलैंड ने अपराधियों के कितने भागों में बांटा, मतलब सदरलैंड ने अपराधियों को कितने भागों में बांटा है? तो उन्होंने जो भाग, जितने भागों में बांटा है वो आपको बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, दो भागों में, ठीक है, सही उत्तर दा होगा। अगला प्रश्न है कि बाल अपराध के अंतर्गत एक राज्य विशेष में उस समय कानून द्वारा निर्धारित एक निश्चित आयु यानी कि उम्र से कम आयु के बच्चों द्वारा किए गए अनुचित कार्यों का समावेश होता है, यह परिणाम या फिर ये जो पंक्ति है, ये लाइन है, किस विद्वान के द्वारा कही गई? ये कही है सेंथना के द्वारा, बा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से बाल अपराधियों की समस्या के समाधान हेतु कौन से उपाय हैं? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा, सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा, क्योंकि बच्चों का समुचित पालन पोषण भी जरूरी है, उचित शिक्षा यानी कि अच्छी एजुकेशन भी जरूरी है, और स्वस्थ मनोरंजन, एक अच्छा पर्यावरण और जिसमें वो अपना खेल कूद मनोरंजन कर सके, इसलिए ये सभी चीज़ें ज़रूरती ज़रूरत पड़ती है, इसलिए सही उत्तर दा होगा उपरोक्त में से सभी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से अपराधियों को सुधारने का कौन सा साधन है? तो अगर कोई अपराधी है या फिर कोई क्रिमिनल है तो उसको सुधारने का जो उपाय है इनमें से आपको बताना है, तो सही उत्तर इसका होगा, ध्यान रखेंगे, सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर द। तो ये सभी उपाय हैं, ठीक है, प्रोबेशन भी है, पैरोल भी है, सुधार गृह भी है, सही उत्तर दा हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अपराध को व्यवधिकी का परिणाम किसने माना है, कौन से विद्वान ने? तो उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, मर्टन, ठीक है, मर्टन ने ये माना है। अगला कि स्वायत्तशासन अपराध कौन, स्वायत्तशासन अपराध कानून का उल्लंघन है जो मुख्य रूप से व्यापारियों, व्यवसायियों, राजनीतिज्ञों जैसे समूहों द्वारा अपने कार्य व्यवहार के संबंध में किया जाता है। ये जो बात है कौन से विद्वान ने कही है? तो ये बात कही है, उनका नाम है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान रखेंगे, उनका नाम है कलीमार्ड, ठीक है, कलीमार्ड, सा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि एक बाल अपराधी निर्धारित आयु से कम का वह व्यक्ति है जो समाज विरोधी कार्य करने का दोषी है और जिनका दुराचरण कानून का उल्लंघन है, यह किस विद्वान की परिभाषा है? तो ये जो परिभाषा दी गई है न्यूमेयर के द्वारा दी गई, यह नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि भारत में बाल अपराधी के लिए लड़के व लड़की की आयु क्या है? तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। भारत में बाल अपराधी के लिए लड़के और लड़की की आयु कितनी है? तो जो सोलह वर्ष अट्ठारह, मतलब सोलह वर्ष अट्ठारह वर्ष से कम है, ठीक है, मतलब कि कम से कम सोलह और अट्ठारह से वर्ष से ऊपर होगी तब ठीक रहेगा, अगर कम है तो भैया ये क्या होगा ना, समस्या होगी, ठीक है। ये अगर लड़की है सोलह साल से कम और लड़का है अट्ठारह का साल से कम तो उसको बाल अपराध के अंतर्गत कहा जाएगा, ठीक है। और उसके बाद तो आप लोग जानते हैं कि मेच्योर हो जाता है अट्ठारह साल के बाद कोई भी इस मतलब कि आदमी, कोई भी लड़का, तो ये बाल अपराधी के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है कि बाल न्याय अधिनियम किस सन में पारित किया गया है कि बच्चों को, जो बच्चे हैं उनको न्याय मिले? तो ये जो अधिनियम है ये पारित किया गया था उन्नीस सौ छियासी में। अगला है कि सर्वप्रथम बाल न्यायालय किस सन में स्थापित किया गया था? तो ये स्थापित किया गया था अट्ठारह सौ निन्यानबे में। ये भी प्रमुख क्वेश्चन है, दोनों को दोनों याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भारत में पहला बाल न्यायालय किस सन में तथा किस शहर में स्थापित किया गया था? तो सर्वप्रथम बाल न्यायालय यानी कि जो ठीक है कोर्ट है वो <clears throat> स्थापित किया गया था कोलकाता में, यानी कि कलकत्ता में, सन 1922 में, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि बाल अपराधी को पकड़ने पर पुलिस उसे कहाँ भेजती है? तो उसे बोल भेजती है अवलोकन गृह में, यानी कि कोई बच्चा अपराध किया है तो पुलिस उसको भेजती है अवलोकन गृह में। आ नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा बाल अपराधियों के लिए औद्योगिक विद्यालय है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, यानी कि सर्टिफाइड स्कूल, यानी कि जो प्रमाणित हो, ठीक है, यानी कि सर्टिफाइड स्कूल जो प्रमाणित हो। अगला है कि बोस्टल स्कूल का जन्मदाता कौन है? तो सही उत्तर हो जाएगा एल्विन रगिल्स, ठीक है, बी नंबर। अगला कि किसी समाज में अंतर पीढ़ी संघर्ष की समस्या तब उत्पन्न होती है जब वह समाज भौतिक रूप से बहुत संपन्न हो जाता है या फिर आर्थिक रूप से निर्धन हो जाता है, सिर्फ संक्रमण की दशा में हो जाता है या फिर लोकतांत्रिक व्यवस्था का विरोध होता है। तो 24 नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी को मालूम। तो संक्रमण की दशा में होता है, ठीक है। अगला कि विचलन का प्राथमिक एवं द्वितीयक विचलन के रूप का वर्गीकरण किस विद्वान ने किया है? तो उस विद्वान का नाम है एडविन लेमर्ट, ठीक है। और ये प्रश्न 2023 यानी पिछले साल पूछा भी गया था। अगला है कि मर्टन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा विचलन का प्रकार नहीं है? ठीक है, तो वो है अनुरूपता। ये भी पिछले साल 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला भी क्वेश्चन 2023 में पूछा गया, देख लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सी एक दशा सामाजिक समस्याओं में, सॉरी, निम्नलिखित में से कौन सी एक दशा सामाजिक समस्याओं से संबंधित है? तो सामाजिक समस्याओं से जो संबंधित है वो है सामाजिक विचलन, इसलिए सही उत्तर बा हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व अपराध की कानूनी अवधारणा से संबंधित है? ठीक है, तो वो है अपराधी इरादा, ब नंबर सही उत्तर होगा, ये भी पूछा गया था। अगला प्रश्न है कि सोसाइटी एंड दी क्रिमिनल्स पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। एक पुस्तक है, एक बुक है जिसका नाम है सोसाइटी एंड दी क्रिमिनल्स, और इस बुक के, इस पुस्तक के लेखक हैं एम जे सेथना। ब नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि विचलन घटित होता है सामाजिक अस्थिरीकरण के कारण, दोषपूर्ण समाजीकरण के कारण, या फिर किस कारण से होता है? तो ध्यान रखेंगे विचलन घटित होता है दोषपूर्ण समाजीकरण के कारण, इसलिए ब नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि अपराध का विभिन्नता युक्त साहचर्य सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया है या फिर कौन से विद्वान ने प्रस्तुत किया है? तो उनका नाम है सदरलैंड, ब नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि इस कथन का प्रतिपादक कौन है कि अपराधी जन्मजात नहीं होते बल्कि समाज द्वारा बनाए जाते हैं? तो ये बात जो कही गई है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सदरलैंड के द्वारा कही गई है। और ये बात सही भी है कि अपराधी जो होता है कोई जन्मजात नहीं होते, वो समाज उनको बनाता है, उनकी समस्याओं को नहीं सुनता है या फिर किसी भी काम के लिए वो करते हैं तो उनकी सुनवाई नहीं होती, मजबूरन में वो गलत कदम उठाते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मर्टन के विचलन के विश्लेषण में शामिल नहीं है? तो ध्यान रखेंगे ये है विधिवाद। हालांकि ये बहुत कम आता, आप इग्नोर भी कर सकते हैं, सही उत्तर लेकिन विधिवाद होगा। अगला प्रश्न है कि ए, सामाजिक तथ्य की अवधारणा किसने दी है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सामाजिक तथ्य की अवधारणा दुर्खीम जो कि प्रमुख समाजशास्त्री विद्वान हैं, इन्होंने ही दी है। अगला कि पॉजिटिव फिलोसफी पुस्तक जो है इसके रचनाकार कौन है, इसके लेखक कौन है? तो उनका नाम है अगस्त काम्टे, सा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है भैया कि किसने कहा कि अपराधी मनाए जाते हैं? तो ये जो बात है वो सदरलैंड विद्वान ने कहा है कि अपराधी मनाए जाते हैं। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक समिति नहीं है, बाकी सभी समिति हैं। तो इसमें से पड़ोस जो है एक समिति नहीं, बाकी श्रमिक संघ, फुटबॉल क्लब, छात्र संघ, ये सब एक समिति है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन समाजशास्त्र के स्वरूपात्मक संप्रदाय से संबंधित नहीं है? ठीक है, तो वो है एल टी हॉब हाउस, यही नहीं है, बाकी सब है, यही विद्वान नहीं है बस। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से साइबर अपराध के आयाम हैं? तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका सही उत्तर आपको कमेंट सेक्शन में बताना अगर मालूम है तो। ठीक है, तो साइबर जो अपराध होते हैं वो भाई साइबर पोर्न भी आ जाता है, क्रैकर्स भी आ जाते हैं, रेकर्स भी आ जाते हैं, हैकिंग भी आ जाता है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा बा नंबर एक भी सही है, दो भी सही है, तीन भी तथा चार भी सही है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि आर के मर्टन ने वर्णन करने के लिए बारिश को प्रोत्साहित करने के लिए औपचारिक नृत्यों में संलग्न होगी अमेरिकाओं के उदाहरण दिए हैं। और यहाँ पर क्या भरा जाएगा, हालांकि बहुत कम आता है, इसको आप इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो भरा जाएगा वो भरा जाएगा, ठीक है, अव्यक्त कार्य यानी कि द नंबर। अगला प्रश्न है कि बंदी गृह व्यावसायिक प्रशिक्षण कार्यक्रम बंदियों के किस कार्य के लिए प्रारंभ किए गए हैं, ये महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सुधार तथा पुनर्वास के लिए। अगला प्रश्न है कि किसने तर्क प्रस्तुत किया है कि दंड अपराध की सामाजिक प्रतिक्रिया है या न केवल अपराध की आपराधिक तथा सामान्य भयो प्रति के लिए प्रतिशोध का कार्य करती है, परंतु आपराधिक गतिविधियों पर आपत्ति भी बनाए रखती है। और ये जो पंक्ति है, जो लाइन है, ये कही गई है प्रमुख विद्वान दुर्खीम के द्वारा। सही उत्तर सा नंबर होगा। अगला है कि बोस्टल स्कूल किसके सुधार के लिए है, और इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो बच्चे होते हैं, जो किशोर सॉरी जो किशोर अपराधी होते हैं उनके लिए होती है। ठीक है, आ नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि संपूर्णानंद आश्रम प्रथम, संपूर्णानंद आश्रम प्रथम खुला कारागार किस राज्य में स्थापित किया गया है? ठीक है, तो ये स्थापित किया गया उत्तर प्रदेश में, यानी कि यूपी में, ध्यान रखेंगे। अगला कि अवयस्कों द्वारा की गई अवैध गतिविधियां हैं, इनमें से कौन सी? तो है संगठित अपराध। ठीक है, इसको कहेंगे हम लोग संगठित अपराध। अगला प्रश्न है कि शिकागो स्कूल ने विषमयान, ठीक है, विषमान्यता की समस्या का अध्ययन किया। सॉरी, शिकागो स्कूल ने विषमान्यता की समस्या का अध्ययन किस एक दृष्टिकोण से किया है? कौन से दृष्टिकोण से किया है ये आपको बताना है। तो उन्होंने आर्थिक दृष्टिकोण से किया, यानी कि फाइनेंशियल रुपये पैसे की हिसाब से किया है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे, निम्नलिखित में से किस प्रकार के अपराधियों की चर्चा फदरलैंड ने अपनी रचना प्रिंसिपल ऑफ, ठीक है, क्रिमिनोलॉजी में की है? यानी कि कौन सी चर्चा है जो फदरलैंड विद्वान ने अपराधियों के बारे में की है, वो भी अपनी पुस्तक में प्रिंसिपल ऑफ क्रिमिनोलॉजी में। तो ये बात है सफ़ेद पोश अपराधी की बात कही है, या फिर इसमें उन्होंने वर्णन किया है। वह नंबर सही उत्तर हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में 47 यानी कि करीब करीब 50 क्वेश्चन आंसर मैंने आपको बताए, उसमें से काफ़ी क्वेश्चन पिछले साल भी पूछे गए थे और उम्मीद है कि इस बार भी कुछ कुछ क्वेश्चन फंसेंगे, सारे तो नहीं आएंगे लेकिन कुछ कुछ ज़रूर फंसेंगे। इसी तरह धीरे धीरे तैयारी करते रहिए, हम आपकी तैयारी कराते रहेंगे। ये आपका अपना चैनल success2u है, तो अभी कभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। जय हिंद।